प्रणाम दोस्तों, मैं आरोही आप सभी का दिल से स्वागत करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सभी सेफ हैं, पॉजिटिव हैं, आप सभी अपना Inne rwork अच्छे से कर रहे हैं। डिवाइन मैस्कुलिन आपकी करंट एनर्जी में लेके आई हूँ। डिवाइन मैस्कुलिन आप यानी कि गए जो पाँच छः या दस दिन जो निकले हैं आपके, ये बहुत ही डिफ़िकल्ट टाइम निकला है आपका। बहुत ज़्यादा परेशान हो गए हैं, एक तरह से अपने आप को चारों तरफ से बंधा हुआ फील कर रहे हैं और कोई भी रास्ता आपको समझ में नहीं आ रहा कि किस रास्ते पे निकलना है, क्या करना है, कैसे करना है। बट अब फाइनली आपने अपना जो ये टाइम आपको दिया तो ये टाइम आपको मिला इंट्यूशन फॉलो करने के लिए। लेकिन अभी आपने ये काम अच्छा किया है कि बिना किसी गाइडेंस के, बिना किसी की हेल्प के आपने अपना इंट्यूशन फॉलो किया है और ये आपने बहुत अच्छा किया है। क्योंकि ये जो आपने अपना इंट्यूशन जब आपने आ, सुना या उसे फॉलो किया तो उसके बाद आपको सफलता देखने को मिली है, आपको बहुत सारी चीज़ों में एक पॉजिटिविटी नज़र आई है। लाइक तुमको जो प्रॉब्लम लग रहा था कि बहुत बड़ा बड़ा प्रॉब्लम है, कोई सॉल्यूशन नहीं मिल रहा, कुछ भी प्रॉब्लम हो रही है लेकिन बहुत ज़्यादा क्रिएट हो रही है, जो भी आप कहीं किसी चीज़ के बारे में सोच रहे हैं या फिर सॉल्यूशन ढूंढ रहे हैं तो सॉल्यूशन की जगह दूसरी प्रॉब्लम आपको घेर लेती है। बट अब ऐसा नहीं हो रहा है आपके साथ में, क्योंकि अब आपको वो रास्ता, वो किनारा मिल गया जो आपके लिए बना है। साथ में आपकी जो भी विशेष आपने रखी है, जो आप चाहते हैं कि ऐसा हो, वैसा हो, ये हो, वो हो, तो वो डेफिनेटली आपकी विश फुलफिलमेंट होने वाली है। आने वाले इन चार पाँच दिनों में तुम्हारी जो भी विशेष है वो फुल होने वाली है। साथ में अगर मैं आपकी स्पिरिचुअल लाइफ के बारे में बात करूं, इन दिनों आप बहुत ही ज़्यादा हायर सोल यानी कि हायर एनर्जी के साथ में कनेक्ट हो रहे हैं। आप अपनी पोटेंशियल, आप अपनी स्ट्रेंथ, आप अपने अंदर की पावर को समझ रहे हैं, रियलाइज़ कर रहे हैं कि आपके अंदर जो कुछ हो रहा है वो नॉर्मल नहीं हो रहा, जो आप एक्सपीरियंस आप अपनी लाइफ में देख रहे हैं, यानी कि जो मेडिटेशन कर रहे हैं उनको तो एक्सपीरियंस हो भी रहे हैं, लेकिन जो नहीं भी कर रहे हैं ना मेडिटेशन, उनकी लाइफ में भी बहुत ज़्यादा और मेजर मेजर आपको एक्सपीरियंस देखने को मिल रहे हैं। लाइक आपको एस्ट्रो ट्रैवल या फिर आपको बहुत ज़्यादा लाइट के रूप में कोई ना कोई आपको दिखाई दे रहा है। थर्ड आई पर आपको लाइट्स दिखाई दे रही है, गोल्डन, वाइट, ब्लू ऐसे कलर की लाइट आपको दिखाई दे रही है, या फिर आपके सराउंडिंग आपको कुछ ना कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है जो आपने पहले कभी नहीं देखा या फिर पहले कभी आप उसके संपर्क में नहीं आए।
तो यानी कि आप एक तरह से अपनी स्पिरिचुअल लाइफ में ग्रोथ कर रहे हैं, एक लेवल अप हो रहे हैं और ये आपके लिए बहुत ही अच्छी बात है। क्योंकि गाइस मैं थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन कर दूँ कि इलेवन इलेवन पोर्टल तक सभी डिवाइन सोल और मैस्कुलिन फेमिनिन एंड मैस्कुलिन को अवेकन किया जाएगा, उनके लेसन उनको सिखा करके आगे बढ़ाने के लिए उनको टोटल ज़ीरो लेवल पर लेके आना होगा। क्योंकि जब तक आप अपने शैडो शैडो सेल्फ पे वर्क नहीं करोगे या फिर अपने इनर वर्क पे इनर वर्क नहीं करोगे या खुद पे वर्क नहीं करोगे तो तब तक आप इलेवन इलेवन की एंड एनर्जी की पोर्टल की जो ब्लेसिंग है वो आप नहीं रिसीव कर सकते, क्योंकि वहाँ तक पहुँचने के लिए आपको टोटल ब्लैंक करना होगा अपने आप को। सारी डिज़ायर आपको ख़त्म करनी होंगी। इनफैक्ट आपको ये भी सोचना बंद कर देना होगा कि आप मेरे डीएम कब आएँगे, मेरे फेमिनिन कब आएँगी। ये सारी जो आपकी डिज़ायर है ये भी आपको एक हफ्ते के लिए आपको स्टॉप करनी होगी। अब आपको सिर्फ और सिर्फ डिवाइन के ऑर्डर का फॉलो करने के लिए वेट करना होगा। उनकी जो अगला कदम क्या होगा हम सभी की लाइफ में वो आपको वेट करना है। और साथ में जो आपको स्पिरिचुअल लाइफ में फेमिनिन आपके लिए भी बोल रही हूँ कि फेमिनिन को भी और मैस्कुलिन को, यानी कि जो स्पिरिचुअल गिफ्ट जो आपको मिल रहे हैं या जो एक्सपीरियंस आपको हो रहे हैं उनको सिर्फ फॉलो करना है, उन उन एक्सपीरियंस को जीना है और उनके पीछे आगे आगे चलते रहना है। यानी कि अपनी इनर वर्क तो बिल्कुल भी इलेवन इलेवन पोर्टल तक नहीं छोड़ना है, अपना इनर वर्क करते ही रहना है आपको। साथ में आप अपना कर्मा रिलीज़ वाला भी आप मेडिटेशन करें ताकि जल्दी से जल्दी आप इन सबसे रिमूव हों और जो बहुत ज़्यादा आपको इन दिनों Trigger मिल रहे हैं उनसे भी आपको छुटकारा मिले। साथ में डिवाइन मैस्कुलिन आपका और डिवाइन फेमिनिन आपका भी एक तरह से गुड लक टाइम आपका स्टार्ट हो रहा है और ख़ासकर डिवाइन मैस्कुलिन का हो रहा है क्योंकि उनको हर तरफ से सक्सेस देखने को मिलने वाली है। लव लाइफ में तो उनको मिलेगी, साथ में मनी में भी मिलेगा उनको और उनकी जो सुकून भरा टाइम जो वो ढूंढ रहे हैं काफ़ी टाइम से, ये, ये सोच लो कि बरसों से ढूंढ रहे हैं कि कहीं उनको सुकून मिले, तो वो सुकून उनकी लाइफ में आने वाला है। टोटल फ्री लेस आप एनर्जी को फील करेंगे और जब आप ये टोटल एनर्जी यानी फ्री लेस एनर्जी में आओगे तब आपका रीयूनियन होना हंड्रेड वन परसेंट पॉसिबल है, क्योंकि आप इस एनर्जी तक आते आते यानी कि फ्री लेस एनर्जी तक आते आते आपको यूनिवर्स के साथ में अलाइनमेंट हो जाओगे। साथ में आपको वो जो ब्लेसिंग जो यूनिवर्स की मिलने वाली है इलेवन इलेवन पोर्टल में, तो उसको आप रिसीव कर पाओगे। तो जितना मैं आपको कहूँ कि ये मैं बात तो मैं दोनों के लिए ही कह रही हूँ, हालाँकि मैं डिवाइन मैस्कुलिन की Current Energy लेके आई थी, लेकिन मैंने साथ में फेमिनिन के बारे में भी बता दिया है। तो जितना हो सके अगर आपको कोई टर्मा सॉरी कर्मा परेशान कर रहा है या कोई आपको Trigger दे रहा है या फिर आपको कोई दिखाई भी नहीं दे रहा, कोई सब कुछ ठीक है लेकिन फिर भी आप मन में बेचैनी महसूस कर रही हैं या फिर आपको प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है, हैवीनेस फील हो रहा है, क्राउन में क्राउन चक्रा पर आपको पेन फील हो रहा है या दबदबा सा फील हो रहा है, तो ये सब करने के लिए अपनी एनर्जी को बूस्ट करें, अपनी एनर्जी को बैलेंस करें, क्लीन करें और जितना हो सके अपने आप को बैलेंस में रखें और अपनी एक्स्ट्रा एनर्जी को यूनिवर्स को सेंड करें और अपने आप को टोटल बैलेंस में लेके आएँ। किसी के साथ भी बहस में नहीं पड़ना है, खास करके ध्यान रखें कि आपको एक तरह से उकसाया जाएगा, आपको बार-बार ऐसी चीज़ें आपके सामने ला के रखी जाएंगी। इनफैक्ट आपको आपके सही काम पर भी आपको ब्लेम किया जाएगा, आपको टोका जाएगा, आपसे झगड़ा किया जाएगा, बट फिर भी आपको कोई भी एक तरह से रिएक्ट नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ शांति से रह करके उस कंडीशन को फेस करना होगा, क्योंकि इन दिनों आप कर्मा क्रिएट नहीं करो तो ही अच्छा रहेगा, क्योंकि पहले से ही जो कर्मा आपने आपकी लाइफ में चले आ रहे हैं वो इन दिनों ख़त्म हो जाए बहुत अच्छा है, लेकिन आगे के लिए कोई कर्मा क्रिएट नहीं करना, इस बात का खासकर ध्यान रखना है, बहुत अच्छे से ध्यान रखना होगा। और साथ में अगर आपके डीएम या डीएफ से बात नहीं हो रही है तो कोई बात नहीं, आप अपने आप को परेशान नहीं करें और ये समझ लें कि जितना अच्छा है अगर आप एक दूसरे के कांटेक्ट में कम हैं, क्योंकि आप दोनों एक दूसरे की अपनी पर्सनल पर्सनल लाइफ में अपना कर्मा क्लीन कर रहे हैं और अच्छा होगा कि एक दूसरे को डिस्टर्ब ना करें, क्योंकि अगर आप उनको फोर्स कर रहे हैं कि वो तुमसे बात नहीं कर रहे, वो कब बात करेंगे, वो तो अपने कर्मा में विलीज लीन हो रहे हैं, कुछ नहीं सोचते, वो सिर्फ उन्हीं का सोचते हैं, मेरे बारे में कुछ नहीं सोचते, अगर ऐसा कोई डिज़ायर है तो बिल्कुल ख़त्म कर दो, क्योंकि ये फिर तुम तुम्हारे ऊपर ये ब्लॉकेज क्रिएट होगा कि तुम अपने डीएम के कर्मा को रिलीज़ करने में प्रॉब्लम क्रिएट कर रही हो। तो जितना हो सके कोई इश्यू क्रिएट नहीं करना, कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करनी, उनको अपना अच्छे से कर्मा रिलीज़ करने दें और आप खुद भी अपने आप को अच्छे से रिलीज़ करें, अपनी नेगेटिव एनर्जी को और अपने कर्मा को रिलीज़ करें और साथ में अपने आप को बैलेंस रखें। जब भी आप मेडिटेशन करें, या तो फेमिनिन आप कर रही हैं या मैस्कुलिन आप कर रहे हैं, तो आप अपने काउंटर पार्ट को याद करें, उनको बुलाएं, उनके साथ में मेडिटेशन करें और उनको भी बैलेंस करें और ख़ुद को भी बैलेंस को भी बैलेंस करें और उनको भी बैलेंस करें, क्योंकि इस जर्नी में एक साथ होना बहुत ज़रूरी है और एक साथ तुम दोनों ही एक काम को कर पाओगे, तो इसलिए दोनों को एक साथ रहते हुए चलना ही होगा। तो एक दूसरे को खींचातानी से नहीं बल्कि साथ में प्यार से चलना है, एक दूसरे से गुस्सा नहीं करना, डिज़ायर नहीं करनी कि तुमने ये नहीं किया, तुमने वो नहीं किया, तुम तुमने ऐसा किया, तुमने वैसा किया। अगर आपके मैस्कुलिन या फेमिनिन अपने कर्मा में बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हो रहे हैं तो होने दो।
क्योंकि वो वही, वो बहुत ज़्यादा जो इन्वॉल्वेंस इन्वॉल्व जो हो रहे हैं, वही वहाँ से उनको Trigger मिलेगा, तब जाके उनको रियलाइज़ होगा कि उन्होंने क्या किया और क्या मिला। तो उनको करने दो, वो फेस करने दो, तुम उस चीज़ की भागी मत बनो, उस चीज़ कर्मा को या उस ब्लॉकेज को क्रिएट करने में खुद के ऊपर मत लो। तो जितना हो सके अपने आप को बैलेंस रखो, प्रोटेक्ट रखो और बिल्कुल भी चिंता नहीं करो। इलेवन इलेवन पोर्टल का वेट करो, बहुत कम सम बा-, समय बाकी है, उसके लिए पहले से ही खुद को प्रिपेयर करना होगा, खुद को बैलेंस करना होगा और आगे बढ़ना होगा। तो या गाइज, ये थी आप लोगों के लिए गाइडेंस। अगर आपको मेडिटेशन करना है या कर्मा रिलीज वाले कुछ करना है, एवरीथिंग किसी भी पर्पज़ से आपको मेडिटेशन चाहिए तो आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी सारी डिटेल मेरी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ जाके आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। और इसी के साथ मैं चलती हूँ, मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए ओम नमः शिवाय, जय शिव शक्ति।